ओम नमः शिवाय। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Shiv Rahasya the secret of Shiva में। हम बात कर रहे हैं शिव से जुड़ी हुई वो सब रहस्यमयी बातों की जो कि हमारे जहन में है और एक एक करके क्लियरिटी लेकर आए हैं आप सबके लिए। हमारे साथ हैं BK Rajiv भाई जो कि बहुत बड़े स्कॉलर हैं, रिसर्चर हैं और इन्होंने भारतीय संस्कृति, भारतीय शास्त्रों पर बहुत ही गहन अध्ययन किया है। आपका बहुत बहुत स्वागत है। omshanti.
omshanti.
Rajiv भाई, एक एक करके जब हम शिव की बात कर रहे हैं, शिवरात्रि की बात कर रहे हैं, तो बहुत क्लियरिटी आती जा रही है, मुझे भी आ रही है और I am sure दर्शकों के जहन में भी आ रही होगी। तो इसको थोड़ा और आगे लेकर जाते हैं। पिछली कड़ी में आपने बताया कि शिव अलग है, शंकर अलग है। अभी तक हम शिव को ही शंकर मान रहे थे और जब हम ध्यान करते थे तो हम कहीं ना कहीं वो शंकर का स्वरूप देखते थे। तो अब यहाँ पर मैं थोड़ी और क्लियरिटी आपसे समझना चाहूँगी, क्योंकि शिवजी को तो हमने समझ लिया कि वो निराकार स्वरूप है, सर्वोच्चम है और वही भगवान है।
बिल्कुल
लेकिन अब जब शंकर की बात करते हैं, महादेव तो जो है सबके दिलों में छाए हुए हैं <laughs> और जब हम भक्ति करते हैं तो उनका एक स्वरूप, उनका एक आकार आता है और हर एक चीज़ जो उनसे जुड़ी हुई है वो भी हमें समझ में आती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे भस्म लगाते हैं, गंगा जटाधारी हैं।
और हम हमें तो पहले जब हम छोटे थे तो हमें प्रश्न भी आता था मन में।
जी।
जब हम छोटे थे तो हमारे मन में एक प्रश्न आता था कि महादेव जी की जटा से गंगा बहती है, सो क्या ट्वेंटी फोर बाई सेवन बहती रहती है?
जी।
और रात को सोते हैं, रात को सोते हैं तो फ्लो ऑफ वाटर ऐसे ही चलते रहता है।
राइट। राइट।
और, और बच्चे तो कई बार ऐसे ही पूछते थे कि भाई महादेव जी जो हैं, जब जैसे जैसे हमारे फॉर एग्जांपल जैसे आप जानते हैं कि हमारा साइंस का थोड़ा बैकग्राउंड है, तो उसके हिसाब से फिर मन में प्रश्न आता था कि हमें मालूम है कि चंद्रमा, अर्ध चंद्रमा कब दिखता है, जब एक्लिप्स होता है, जब कहीं ना कहीं जो है कोई ना कोई और पृथ्वी बीच में आती है सूर्य की।
तो जी। जी। हम्म।
तो आखिर इतना बड़ा चंद्रमा जहाँ पे वैज्ञानिक जाकर आए हैं और शंकर जी के भाल पर
हम्म। विराजमान है।
हाउ इट इज़.
हाँ, और अ, सांपों से हम इतना डरते हैं, लेकिन अ, शंकर जी उसे अपने गले में लटका के घूमते हैं एकदम भय मुक्त होके। इसके पीछे का भी क्या रहस्य है, ये ये मैं जानना।
नहीं नहीं, ये तो ऐसे तो शिव जी की कहानियों में भी आता है, शिव पुराण में भी जिक्र आता है कि जब शंकर शिव जी की बारात आती है तो क्या करते हैं कि जब जाते हैं पार्वती के वहाँ पे तो क्या करते हैं, द्वार पूजा के समय क्या करते हैं, वो सर सांप जो है ऐसे गिफ्ट दे देते हैं और सामने जो उनकी जो माता फेंट हो जाती हैं।
हम्म। हाँ। हम्म। उनकी मदर जो होती है, सासू माँ।
<laughs> करेक्ट। तो हमें समझना होगा कि रियलिटी क्या है।
जी।
तो महादेव बहुतों के लिए एक प्रेरणा स्रोत भी हैं, लेकिन साथ में हमें समझना होगा कि जितनी भी जो सारी चीज़ों का आपने जिक्र किया, जटा में गंगा या सर्प, ये वास्तव में कहीं ना कहीं उनके अलंकार को सूचित करता है।
जी। हम्म। दर्शाता है।
एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए हमें थोड़ी लोगों की मानसिकता को समझना होगा, क्योंकि क्या हुआ कि जैसे मैंने बताया कि हमारे भारतीय शास्त्र पहले वेद आए, उपनिषद आए, महाकाव्य आए और पुराणों की रचना हुई।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो ऐसा समय चल रहा था जब लोग काफ़ी मात्रा में अलंकारों का प्रयोग कर रहे थे।
हम्म।
हाँ, अगर लिखना है कि जैसे फॉर एग्जाम्पल के तौर पे बारिश हो रही है तो कभी नहीं लिखा जाएगा कि बारिश हो रही है, ऐसे लिखा जाएगा कि इंद्र वर्षा कर रहे हैं।
हम्म। जी। इंद्र वर्षा कर रहे हैं, जी।
तो हमारे जो देवी देवताएं जो दिखाए जाते हैं, जितने भी देवी देवता हैं हमारे भारतीय संस्कृति में, तो ये सारे के सारे जो उनके साथ साथ अस्त्र और अस्त्र और शस्त्र दिखाए जाते हैं वो सब यस, ये कहीं ना कहीं एक सिंबलिज्म है, मेटाफोर है जो उनके गुणों को दर्शाता है।
हाथ भी दिखाए जाते हैं बहुत सारे। हम्म।
एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए मुझे आपकी प्रतिमा बनानी है और मुझे इसमें दिखाना है कि आप बड़े ही विद्वान और स्कॉलर हैं।
जी। जी। हम्म।
हाउ वुड आई रिप्रेजेंट, मैं कैसे उस चीज़ को रिप्रेजेंट करूँगा आपकी मूर्ति में, क्या लग रहा है?
हम्म, हम्म। विद्वान है अगर तो फिर वो शास्त्र वगैरह दिखाएंगे कि हाथों में शास्त्र है।
किताब, हाँ, तो अगर आपके मान लीजिए ऐनक दिखाया गया, चश्मा दिखाया गया, हाथों में किताब दिखाया गया, उस मूर्ति से लोगों को क्या मैसेज आएगा?
हम्म। जी, जी। कि ये बहुत बड़े विद्वान हैं, पढ़ाकू हैं जिसे हम बोलते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो ये हमारे जो आर्टिस्ट जो थे, जो मूर्तियां बनाते थे, उनके लिए भी हमारे लिए एक बहुत बड़ा दुविधा था कि आखिर इतने सारे गुणों को कैसे दर्शाया जाए।
ओके।
इसी प्रकार जितने हमारे भारतीय संस्कृति में देवी देवताएं हैं, उनके कुछ ना कुछ अलंकार दिखाए गए हैं।
हम्म।
अब महादेव की एग्जाम्पल में अगर मैं
मतलब आपके कहने का मतलब है जो उस देवता की स्पेशलिटी है, जो उसके गुण हैं, वो कहीं ना कहीं उनके पूरे आकार में दिखाए गए।
यस यस बिल्कुल, अलंकारों के द्वारा।
ओके। पर यहाँ महादेव को ऐसा रूप दिखाया जाता है, यूजुअली बाकी जो देवता हैं वो बहुत ही सभ्य, सुंदर और दिखाए जाते हैं, लेकिन महादेव का ऐसा रूप दिखाया जाता है एकदम अ, जटाधारी, और उनको देख के ही थोड़ा सा डर लगता है।
हाँ, नहीं, डर की बात नहीं, आश्चर्य ये लगता है कि जब फॉरेनर्स आते हैं, विदेशी लोग आते हैं, तो उनको लगता है अरे ये भारत के देवी देवता इतने विचित्र क्यों दिख रहे हैं।
हम्म, हम्म। जी। हम्म।
अब उनको नहीं मालूम कि ये सारे अलंकार उनके गुणों को दर्शाते हैं। और इतना ही नहीं, ये मिथ्य ऐसा हो जाता है कि हमारे जो टेलीविज़न सीरियल्स होते हैं उसमें भी उसी प्रकार के अलंकारों को दिखा दिया जाता है, तो लोगों के मन में बिल्कुल पक्का हो चुका है कि भगवान अगर प्रकट होंगे तो उसी रूप में ही प्रकट होंगे।
हम्म। हाँ, उसी प्रकार हाँ। तो ऐसे ही प्रकट होंगे। सपने में भी फिर हमें दिखते हैं कि दर्शन हो जाते हैं कि हमें शंकर जी दिखे, हनुमान जी दिखे।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। लेकिन सोचने वाली बात है कि ये जो सारे जो अलंकार हैं ना, उनकी इतनी अच्छी महत्ता है कि अगर उन अलंकारों को, उन गुणों को अगर हम अपने जीवन में धारण करें तो हमारा जीवन कृतार्थ हो सकता है।
हम्म। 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 तो इस- ये जो सांप गले में लटकाते हैं शंकर जी, इसके पीछे क्या गुण, ये क्या दर्शाता है?
हाँ, मैं अभी आपको एक अलग अलग एग्जाम्पल से बताया जा सकता है।
जी।
पहले तो जितने भी जो शिव जी के गुण हैं, शिव अलग हैं, शंकर अलग हैं।
जी।
तो कई कई जो आर्टिस्ट थे, जो मूर्तिकार थे, उन्होंने क्या किया, जो या जिन्होंने शास्त्र भी लिखा, तो कई शिव जी के गुणों को उन्होंने शंकर में दिखाने की भी कोशिश की।
हम्म। ओके।
ऐसा भी हुआ, ये मैं स्पष्ट करना चाहूँगा।
हम्म।
अभी फॉर एग्जाम्पल महादेव जी के गले में सर्प दिखाया जाता है, तो सर्प वास्तव में नेगेटिविटी, या बुराई का प्रतीक है।
जी। का प्रतीक है।
इसलिए आप हाँ, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम देखा जाए कि विष्णु जी को शेष शैया पे लेटा हुआ दिखाया जाता है,
हम्म, बाकी रिलीजन में भी देखा जाता है। हाँ जी, krishna भगवान को भी वो शेषनाग पे ऊपर डांस करते दिखाया गया है।
सर पे डांस करते डांस करते हुए दिखाया जाता है। अन्य धर्मों की बात करें तो बाइबल में भी बताते हैं सैटन या शैतान जो माना गया है वो सांप को ही माना गया है जिसने हवा को या ईव को जो है मिसगाइड किया फल खाने के लिए।
इस- जी जी, सांप को माना गया है। राइट राइट राइट।
तो ऑलमोस्ट ऑल रिलीजन में देखा जाए, भले ये नहीं कहता हूँ कि हमारे यहाँ नाग पंचमी भी होती है, ऐसी बात नहीं है, बट इस सर्प का एक ऐसा भी रूप है जिसे नेगेटिव नेगेटिवली कहीं ना कहीं पोर्ट्रे किया गया है।
हम्म, जी। हाँ, क्योंकि उसमें जहर जहर होता है इसलिए।
तो गले बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म
अब सांप आप देखेंगे तो बताइए ना आपका पहला रिएक्शन क्या होगा?
हम्म
लेकिन महादेव के गले में सांप दिखाना बड़ी सहजतापूर्वक वो इस बात को सूचित करता है कि इन्होंने नेगेटिविटी को, बुराइयों को बहुत सहजता से कंट्रोल करके अपने गले का हार बना लिया है।
हम्म हम्म हम्म। ओह, सो वंडरफुल। हम्म
तो इससे हमारे लिए एक लर्निंग है कि क्या जब महादेव इन विकारों को, नेगेटिविटी को उन्होंने सप्रेस नहीं किया,
हम्म हम्म।
उन्होंने सप्रेस नहीं किया।
ओके।
बाकी जगह आप देखते हैं कि लोगों ने krishna डांस कर रहे हैं एग्जाम्पल के तौर पे, हर तो ये दिखाता है इस बात को कहीं ना कहीं श्री कृष्ण जी जो है क्या कर रहे हैं, कंट्रोल।
जी। कंट्रोल कर रहे हैं। हम्म।
पर यहाँ पे तो ऐसा है कि महादेव ने क्या किया है,
सहजता से, बिल्कुल।
उस शिव से शक्ति को प्राप्त इतने आसानी से प्राप्त करके अपनी तपस्या के बल से बड़ी सरलता और सुगमता से उसे अपने गले का हार बना लिया है, वेरी इजीली।
वाह।
तो क्यों ना हम भी उस प्रकार के शिव से आध्यात्मिक बल लें, शक्ति लें और महादेव से एक प्रेरणा लें कि जब वो शिव से शक्ति लेकर इतनी सहजता से विकारों को अपने गले का हार बना सकते हैं तो हमारे लिए विकार कोई बहुत बड़ी बात नहीं है।
हम्म। जी। हम्म। जी जी जी। हम्म। बहुत बड़ी बात नहीं है। बहुत वंडरफुल, मतलब मैं खुद अचंभव हो गई हूँ कि इसके पीछे का ऐसा रहस्य होगा, ये मुझे भी नहीं पता था।
और
हम तो सिर्फ उसको सर्प से जोड़ते थे।
बिल्कुल मैंने बिल्कुल नहीं। और मैं यहाँ तक ये कहूँगा कि सर्प ने ऐसे बहुत सारे एक एक छोटे छोटे अलंकार है।
जी।
एग्जाम्पल के तौर पे जैसे बता रहे थे हम गंगा की बात बता रहे थे, तो गंगा मतलब क्या होता है?
जी।
भारतीय संस्कृति में गंगा को पतित पावनी कहा गया है।
पवित्रता का प्रतीक है। हम्म हम्म।
तो वास्तव में ज्ञान गंगा की तरह है।
जी।
तो दिखाया जाता है कि महादेव ने क्या किया है, गंगा जटाओं में गंगा को जो है बांध के रखा है, बराबर ना।
जटाओं में। जी।
और गंगा का अवतरण कहाँ से दिखाते हैं? आसमान से गंगा उतरी थी, ऐसे बताते हैं कि मैथोलॉजी जब जब बताते हैं शिव जी के संबंधित जो एक कथा जो आती है, इस पुरानी कथा में बताया जाता है कि गंगा जो है ऊपर से अवतरित हुई थी और उन्होंने शिव जी ने गंगा को प्रभावित नहीं किया, मतलब महादेव यहाँ पे दिखाया गया है, उन्होंने क्या किया कि उसको अपने जटा में वश किया।
जी। हम्म।
तो गंगा उस पवित्र ज्ञान का सूचक है
हम्म, जो ऊपर से आ रहा है।
और इसको कहाँ धारण किया गया है?
जटाओं में, सर पे, मस्तिष्क।
मस्तिष्क पे। तो ज्ञान का स्रोत क्या होता है? मस्तिष्क होता है।
यही होता है। हम्म।
तो उन्होंने गंगा को मस्तिष्क पे धारण किया और जटाओं में क्या किया?
हम्म। बांध।
बांध लिया। तो वास्तव में ज्ञान गंगा जो है वास्तव में उस ज्ञान गंगा का प्रतीक है। और एक और मैं बात बताना चाहूँगा, कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, ये ईश्वरीय ज्ञान की बात बताई गई है, क्योंकि there is a difference between knowledge and wisdom.
हम्म। हम्म। Hmm
नॉलेज और विजडम में भी अंतर होता है।
अंतर होता है।
दुनिया की जितनी भी ज्ञान की बातें हैं, मैं उसको रट लेता हूँ, मेमोराइज कर लेता हूँ।
हम्म।
आज इंटरनेट पे इतनी सारी इन्फॉर्मेशन है, वो इन्फॉर्मेशन है।
जी। हम्म।
यहाँ विजडम की बात कर चल रही है।
हम्म।
विजडम मतलब जो बुद्धि के द्वारा हमें कहीं ना कहीं वो ज्ञान जो हमारी आध्यात्मिक उन्नति कर दे।
हम्म। हम्म।
आत्मज्ञान तो वो चीज़ होती है जो आत्मा को मुक्त करे, उसकी बात बताई गई है।
हम्म।
तो जो गंगा का प्रकट होना आसमान से, वो इस बात का सूचक है कि परमात्मा शिव जो है इस ज्ञान को परम धाम से कहीं ना कहीं इस धरती पर लेकर आते हैं।
ओके। हम्म। ठीक है।
और उस ज्ञान को धारण करने से हम क्या बन जाएंगे? पावन। और कहाँ पे धारण किया गया है? शीश में।
हेड पे।
इतना उच्च कोटि का वो ज्ञान है।
हम्म। और जटाओं का भी कुछ इसके पीछे ये है?
बिल्कुल।
अ, हम्म।
देखिए, महादेव जी को जटा दिखाना, तो जटा उनके तपस्वी स्वरूप का सूचक है।
हम्म। हम्म।
और उन्होंने जटाओं को, आपने देखा होगा जटाओं को ना उन्होंने बांधा हुआ है, तो बांधी हुई जटा अनुशासन या डिसिप्लिन का प्रतीक है।
बांधा हुआ है, हाँ। ओके।
तो इस ज्ञान, इतने उच्च ज्ञान को अपने जीवन में धारण करने के लिए हमारे पास बहुत अच्छा डिसिप्लिन भी चाहिए।
चाहिए, राइट।
और इतना ही नहीं, उन्होंने उस ज्ञान को इतने अच्छे से समाया है कि आपने देखा होगा कि केवल गंगा को बांधा नहीं गया है, इट इज़ फ्लोइंग.
हम्म। हाँ।
अर्थात तो जटा से गंगा निकलकर फ्लो हो रही है, अर्थात उनके पास इतना असीम ज्ञान है कि ऐसा है कि वो ज्ञान जैसे कि ओवरफ्लो हो रहा है, उस यस उस लेवल तक उसको धारण किया गया है, केवल अपने तक सीमित नहीं रखा गया है, लेकिन वो जैसे उस जटा से फ्लो हो रही है और पूरे समग्र संसार को पावन बना रही है।
हम्म। शेयर, शेयर कर रहे हैं, हाँ। हम्म। हम्म। दूसरों को भी बात। राइट।
तो ये उच्च कोटि के ईश्वरीय ज्ञान का प्रतीक, और जटाओं में उन्होंने बड़ा ही अनुशासित, जटा उस अनुशासन का, डिसिप्लिन का प्रतीक है, क्योंकि बिना डिसिप्लिन के आप इतने उच्च कोटि के ज्ञान को धारण नहीं कर सकते।
हाँ। डिसिप्लिन के साथ।
कहते भी हैं कि शेरनी का दूध जो है ना, सोने के पात्र में।
राइट। सोने के बर्तन में आता है, राइट राइट। एक चंद्र भी जो है वो भी उनकी जटाओं में दिखाया जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल। अभी ये तो जटा की बात हो गई है ना।
हम्म।
उसी प्रकार चंद्रमा के बारे में भी जैसे मैंने बताया था कि बहुत बड़ा एक प्रश्न है कि आखिर ये चंद्रमा, अर्ध चंद्रमा क्या है?
हाँ, हमारे इतने सारे लोग वैज्ञानिक जो हैं वो चंद्रमा पर जा रहे हैं खोज करने, और <laughs> महादेव जी जटाओं में लेके बैठे हैं।
करेक्ट, बिल्कुल। तो ये ये जटानी भाल पे दिखाया जाता है।
जी।
ये इस बात का सूचक है कि समझना पड़ेगा कि अलंकार है जो उनके गुणों को दर्शाता है।
ओके।
तो चंद्रमा किसका प्रतीक है? चंद्रमा शीतलता का प्रतीक है।
हाँ।
और ये चंद्रमा भी क्या है? अर्ध चंद्रमा है, जो खूबसूरती का भी प्रतीक है।
हम्म। जी।
तो ये शीतलता की जब हमारी बात आती है तो क्या हमारे लिए एक लर्निंग आती है कि आज के युग में इतनी एंजाइटी, इतना फ्रस्ट्रेशन, क्रोध आउट ऑफ कंट्रोल, लेकिन महादेव इतना ज्ञान, उच्च कोटि का ज्ञान होने के बावजूद भी, शिव से उच्च कोटि का ज्ञान प्राप्त करने के बाद भी उनके अंदर अभिमान नहीं आया है।
हम्म। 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 हम्म।
वो चंद्रमा की तरह शीतल है।
हम्म। शीतल है। हम्म। राइट।
तो इस प्रकार चंद्रमा जो है उनकी शीतलता को भी दर्शाता है, चंद्रमा जो है उनकी खूबसूरती को भी दिखाता है, इनर ब्यूटी को भी दिखाता है, अर्ध चंद्रमा।
हम्म। हम्म।
और इसलिए कहा गया है सत्यम शिवम सुंदरम, तो सुंदरता का भी प्रतीक है।
हम्म। सुंदरम।
तो जैसे अभी खूबसूरती की बात आती है और महादेव हमेशा तपस्या करते हैं, तो जब इस प्रकार के उच्च ज्ञान को आप धारण करते हैं और हम वो तपस्या के स्वरूप में स्थित होते हैं, तो हमारी इनर ब्यूटी, हमारी आंतरिक सुंदरता, खूबसूरती जागृत होती है।
हम्म। जागृत होती है। हम्म।
लेकिन आज हम क्या समझते हैं? व्यक्ति, वस्तु, वैभव, फैशन, उस बाहरी सुंदरता को भी हमने हमने बहुत ज़्यादा महत्व दे दिया है।
हम्म। हम्म।
लेकिन वो चंद्रमा, अर्ध चंद्रमा, वो उनकी आंतरिक मानसिक अवस्था, उस खूब खूबसूरती का भी, उस खूबसूरती का भी परिचय है, इनर ब्यूटी का भी प्रतीक है।
मतलब ये इनर इनर ब्यूटी का प्रतीक है ये।
और इतना ही नहीं, शायद आपको आश्चर्य होगा कि प्राचीन समय में हमारे भारतीय ज्योतिष काफ़ी विकसित था, हमारा भारतीय मैथमेटिक्स और ज्योतिष काफ़ी विकसित था।
राइट। हम्म। हम्म।
तो उस ज़माने में काल गणना के लिए भी ना चंद्रमा का उपयोग होता है, इसलिए पूर्णिमा अमावस की जो बात होती है, तो इस प्रकार चंद्रमा जो है एक तरह से देखा जाए तो काल गणना के भी काम में आ रहा है।
जी। हाँ, राइट राइट राइट। हम्म।
तो कहीं ना कहीं वो इस बात को इंगित करता है कि ये mahakal शिव कालों के भी काल हैं, तो ये उस काल का भी परिचायक एक तरह से हो जाता है।
हाँ, बोलते mahakal. हम्म।
तो it reflects inner beauty, it reflects time या काल को भी रिप्रेजेंट करता है और यह शीतलता को भी करता है।
हाँ। hmm. हम्म। शीतलता।
तो अगर महादेव से केवल मात्र अगर उनके एक अलंकार को भी अपने जीवन में हम धारण कर ले, हमारा जीवन बदल जाएगा।
सो वंडरफुल, सो वंडरफुल. हम अभी तक जिसको ये देख रहे थे, बाहरी रूप से देख रहे थे ना, हम शंकर जी को तो बाहरी रूप से देख रहे थे और हम उनके जैसा बनने की कोशिश कर रहे थे।
बिल्कुल
कहते हैं ना, आप जिस देव की पूजा करोगे उनके गुण आपके अंदर आने लगते हैं।
बिल्कुल।
तो हमने उनके गुणों को समझा ही नहीं।
एक बड़ा आश्चर्य की बात आती है कि हम भगवान के पास क्यों जा रहे हैं?
जी।
क्या हम उन चीज़ों के लिए जा रहे हैं जो चीज़ें विनाशी हैं?
हम्म। हम्म।
जैसे हमने बताया कि कोई भी व्यक्ति, वस्तु या वैभव हमें लंबे समय का सुख नहीं दे सकता है।
ट्रू। हम्म।
तो क्या हम शिवरात्रि के दिन शिव जी के पास उन लौकिक चीज़ों की इच्छा पूर्ति के लिए जाते हैं?
राइट।
सोचने का विषय है। और जहाँ प्यार होता है ना, वहाँ पे मांगना नहीं होता है।
हम्म।
और एक तरफ भगवान के सामने जाकर मांगना, अर्थात हम भगवान को रियलाइज़ करा कराना चाहते हैं जो सर्वज्ञ है, जो सब कुछ जानता है।
हम्म। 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 राइट।
तो ये भी एक तरह से एक प्रकार का ना इतनी शोभा नहीं देती है।
जी।
तो हम क्यों ना भगवान से ये सब चीज़ें ना मांग कर, स्थूल चीज़ें ना मांग कर, नश्वर चीज़ें ना मांग कर, उनके प्रति श्रद्धा, प्रेम और जो उनके गुण हैं, भगवान जैसे ज्ञान के सागर हैं, पवित्रता के सागर हैं, तो ज्ञान, पवित्रता और शांति, वो सागर के उस स्रोत से उसको ग्रहण करने की कोशिश करें।
हम्म। हाँ। हम्म। राइट। बिल्कुल। बिल्कुल, ये तो हमने सोचा ही नहीं ना।
तो कभी नहीं। और ये जब सोचने वाली बात है कि जब हमारा माइंड इतना स्ट्रांग है, जब उनसे हम शांति, शक्ति और पवित्रता के गुण अगर को हम प्राप्त कर लेंगे, तो लौकिक सिद्धियाँ, सक्सेस, पैसा, दुख, ऑटोमेटिकली वो सारी चीज़ें सिद्धियाँ सिद्ध हो ही जाएंगे।
हाँ। हम्म। धारण कर लेंगे, हाँ। ऑटोमेटिक आ जाएगा। राइट। जैसे छोटी छोटी चीज़ें अभी आपने बताई जो अलंकारों में छुपी हुई हैं, तो उसका एक डीप मीनिंग मेरे अंदर उतरता जा रहा है और मुझे क्लियरिटी आ रही है कि नहीं, ये किस चीज़ का प्रतीक है और मुझे अपने जीवन में इसको कैसे धारण करना है।
जी बिल्कुल।
बहुत ही वंडरफुल और मुझे मज़ा आ रहा है। मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ती हूँ और महादेव की जब हम बात करते हैं तो कहते हैं आपने शीतलता की बात करी, लेकिन कहते हैं जब महादेव को गुस्सा आता है तो तीसरी आंख उनकी खुलती है जो कि विनाशकारी होती है। इस इसके पीछे का क्या रहस्य है?
देखिए देखिए क्या है कि हमारे बहुत सारे पुराण लिखे गए हैं। अब सोचने वाली बात है, जो आत्मा तपस्या कर रही है, आज हम मेडिटेशन में बैठते हैं, और मैंने मन को विजय प्राप्त कर लिया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर मैंने मन पर विजय प्राप्त कर लिया है तो आपको लगता है कि मुझे गुस्सा आएगा?
नहीं आएगा, नहीं आना चाहिए वैसे तो,
सोचने वाली बात है। आज एक नॉर्मल इंसान भी अगर बहुत गहन शांति का अनुभव करे तो उसे गुस्सा कैसे आ सकता है? और महादेव यहाँ पे 24 घंटा तपस्या में रत हैं और फिर भी उनको क्रोध आ गया।
कम होना चाहिए। जी। ये चीज़ मुझे बहुत बार वंडर करती थी।
यस, तो ये कहीं ना कहीं आगे जाके जब पुराण रचना, पुराणों की रचना हुई तो लोगों ने इसमें बाद में ये कहीं ना कहीं थोड़ा इंटरपोलेशन हुआ।
<laughs> जी।
वरना सोचिए जिस व्यक्ति के पास इतने उच्च कोटि का ज्ञान हो वो कैसे क्रोध, क्रोधित हो सकता है।
वही तो।
लेकिन अभी जो आँख की बात बताते हैं कि जब वो तीसरा आँख खोलते हैं तो आखिर क्यों ये क्रोध दिखाया गया?
राइट। हम्म। हम्म। हम्म।
रियलिटी ये नहीं है। रियलिटी इस बात का कहीं ना कहीं इस बात का सूचक है कि आँख मतलब कौन सी आँख? तीसरी आँख, अंतरचक्षु।
हम्म।
तो जब व्यक्ति को अंतरचक्षु का मतलब ये होता है कि जब व्यक्ति को अपनी वास्तविकता का ज्ञान हो जाए कि मैं शरीर नहीं हूँ, मैं कौन हूँ, मैं एक आत्मा हूँ, एक ऊर्जा हूँ।
अंतरचक्षु क्या है ये? हम्म। ओ।
तो जब व्यक्ति को आध्यात्मिक ज्ञान हो जाता है कि मैं शरीर से परे मेरा सत्य परिचय क्या है, तो उसकी जैसे अंतरचक्षु या उसकी आध्यात्मिक आँख खुल जाती है।
हम्म। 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 हम्म।
और जब ऐसे आध्यात्मिक आँख खुल जाती है तो बाहरी परिवर्तन, संसार का परिवर्तन, इस पुरानी दुनिया का परिवर्तन निश्चित हो जाता है।
हम्म। मतलब शंकर जी की सच में तीसरी आँख नहीं थी, ये अंदर, अंदर के।
ये उनके ज्ञान, ये अंदर की आँख की बात बताई गई है, पर बाद में पुरा, पुराणों में उस अलंकारिक भाषा को इस तरह से बताया गया है कि परमात्मा शिव जब अवतरित होते हैं, जब हमें वो ईश्वरीय ज्ञान देते हैं, और जब उस ज्ञान देने से क्या होता है, कहीं ना कहीं हमारे में आध्यात्मिकता बढ़ती है और इस सृष्टि का परिवर्तन होता है और कलयुग के बाद सतयुग आता है।
हम्म। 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 हाँ।
एग्जाम्पल के तौर पे मैं बताऊंगा कि देखिए क्या है कि भारतीय संस्कृति में बताया गया कि हम शरीर नहीं, हम आत्मा हैं।
हाँ, हाँ। जी।
अब इस आत्मिक ज्ञान से क्या लाभ होता है? इस आत्मिक ज्ञान से लाभ ये होता है कि आत्मा ना स्त्री होती है ना पुरुष, तो हमारा किसी के प्रति दैहिक भाव नहीं जागृत होता है।
हम्म। ना पुरुष होती। हम्म। राइट।
हम कोई भी व्यक्ति जब देह को देखता है, शरीर को देखता है, तो उसके मन के अंदर काम विकार की जागृति होती है कि मैं पुरुष हूँ, वो स्त्री है।
जी। स्त्री है। हम्म।
लेकिन जब व्यक्ति को आध्यात्मिक चक्षु मिल जाते हैं कि मैं ये पुरुष और स्त्री का भान नहीं हूँ, मैं तो एक आत्मा हूँ, तो उसके मन के अंदर छिपे हुए काम विकार भी नष्ट हो जाता है।
हम्म। हम्म।
और इसी को शास्त्र में दिखाया गया है कि जब शंकर जी का तीसरा नेत्र खुला तो उन्होंने कामदेव को भस्म कर दिया।
जी, जी, जी। हम्म।
इसीलिए शिव का नाम कामारी भी कहा गया, अर्थात काम को नष्ट करने।
राइट। तो ये कामदेव अ, कहीं हमारे अंदर के जो विचार हैं ये उसी को दर्शाया गया है।
बिल्कुल बिल्कुल आप सही कह, नहीं नहीं नहीं, काम काम को तो विकार, क्योंकि देखिए अगर हम किसी चीज़ को कहते हैं कि बाहर हैं, I am not responsible, तो हम कभी चेंज भी नहीं होंगे।
कामदेव कहीं बाहर नहीं, हमारे अंदर थे। hmm. बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये कामदेव को शास्त्रों में बताया गया है कि शिव जी जब तपस्या कर रहे थे तो उन्होंने क्या किया कि कहीं ना कहीं कामदेव का आक्रमण होता है, मतलब कहीं ना कहीं उन्हें लुभाने की कोशिश करते हैं।
तीर तीर मारते हैं ना।
हाँ, और यहाँ पे शिव जी बताते हैं, शिव जी के शंकर जी को एक साथ मैंने बताया कि तादात्म्य कर दिया गया है।
हम्म। जी।
तो जैसे ही उनकी ज्ञान चक्षु खोलते हैं कि मैं कौन हूँ, मैं तो आत्मा हूँ, तो वो रियलाइजेशन क्या करता है, वो फीलिंग क्या करती है, उस काम को नष्ट कर देती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं उस काम विकार को नष्ट करने का तरीका क्या निकला? ज्ञान चक्षु खुलना, तीसरा नेत्र खुलना। तो इस तीसरे नेत्र से दो बातें आएंगी।
ओके।
एक, अगर हमारा तीसरा नेत्र खुला हो, अर्थात हम इस भाव में रहे कि मैं शरीर नहीं, मैं कौन हूँ, मैं आत्मा हूँ, तो अगर पल पल हम उस आत्मिक स्मृति में रहेंगे तो हमारे अंदर का जो छिपा हुआ काम विकार वो तो नष्ट होगा ही होगा, लेकिन अगर उसको हम और आगे उस साधना को ले जाएंगे तो एक युग और समय को भी बदल सकते हैं और महाप्रलय के बाद सत्युग की शुरुआत भी हो सकती है।
हम्म। आत्मा हूँ। हम्म। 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 So wonderful.
तो इसलिए दिखाया गया है कि उस ज्ञान के चक्षु से, उस आध्यात्मिक नेत्र खुलने से कामदेव तो नष्ट हुए ही, लेकिन सृष्टि का प्रलय काल भी आ गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
प्रलय काल के पीछे, अंधेरे के पीछे सुबह, रात्रि के पीछे भोर छिपी हुई है, सतयुग छिपा है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये भी कल्याणकारी ही है, मंगलमय है।
हम्म। हम्म। Rajiv भाई कितना वंडरफुल है, मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं आपसे बात करती रहूं और भी इसके रहस्य को जानती रहूं, पर हमारे पास समय कम है, लेकिन इसको हम आगे ज़रूर जानेंगे कि और कौन-कौन से रहस्य हैं जो महादेव से जुड़े हुए हैं, शिवजी से जुड़े हुए हैं, हमारे खुद से जुड़े हुए हैं। तो आज की जितनी भी चर्चा रही बहुत अच्छी रही। फिर मिलेंगे अगले एपिसोड में। omshanti.
omshanti.
तो दोस्तों, जैसे धीरे-धीरे एक-एक रहस्य खुलता जा रहा है तो मेरी आंख भी खुल रही है, मेरी एक समझ जो है वो आती जा रही है। एंड I am sure कि जब हम इन चीज़ों को, इन रहस्यमयी चीज़ों को बाहरी रूप से ना देखकर उसके पीछे की जो वास्तविकता है उसको समझेंगे तो अपने जीवन में एक बड़ा बदलाव लेकर आ सकते हैं। ऐसे ही और कड़ियाँ आप सबके लिए लेकर आएंगे। तब तक के लिए ओम नमः shivay.